Hi friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ दही बड़े की रेसिपी, जो इतनी टेस्टी और डिलीशियस बनेगी, लेकिन इसके लिए आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करना है। ना दाल भिगोना है, पीसना है, ना फेंटना है। और आज हम बनाएँगे इसको दो तरीके से, बिना तले भी, हेल्दी वर्जन भी बनाएँगे। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, पूरा वीडियो देखें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकॉन को ज़रूर टच करें आगे आगे के वीडियो अच्छे अच्छे देखने के लिए, जो मेरे अपलोड करते ही पहुंचेंगे आप तक। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही डिलीशियस बने थे, बहुत सॉफ्ट बनते हैं ये। और अगर आपके यहाँ कभी मेहमान अचानक आ जाएँ, आप झटपट बना के तैयार करके आप इसको खिला सकते हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले ली है सूजी, एक दो कप ली है सूजी, आप मोटी या फिर बारीक दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें एक कप डाला है दही, अगर आपके पास खट्टा दही है तो भी चलेगा। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम थोड़ा सा पानी डाल के एक बैटर बनाएंगे गाढ़ा सा। हमें इसे बहुत पतला बैटर नहीं बनाना है क्योंकि हमें बड़ों की शेप भी देनी है। जो दही बड़ों की शेप होती है वो मेंटेन करनी है, इसलिए हम इसे बहुत गीला बैटर नहीं बनाएंगे। तो हल्का सा पानी डालेंगे हम इसमें, बहुत एब्जॉर्ब करती है सूजी पानी, तो थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मिक्स करके हम इसको रख देंगे कम से कम दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए। और तब तक हम तैयार करते हैं अपनी चटनी, बहुत ही टेस्टी डिलीशियस। इसके लिए मैंने लिया है एक कप हरा धनिया, उसमें डालें पाँच से छः गार्लिक क्लोव्स, दो हरी मिर्च, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं है, और एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने ग्रेट कर लिया था वो इसमें डालेंगे। अब ये रोस्टेड चना दाल जो मार्केट में मिलती है वो मैंने वन टेबल स्पून डाली है, साथ ही वन टीस्पून डाला है काला नमक, और इसके साथ ही वन टीस्पून भुना ज़ीरा पाउडर डालेंगे हम, आधा नींबू का रस इसमें डालेंगे, बहुत ही तीखी चटपटी अच्छी चटनी बनेगी। और इसमें डालेंगे नमक। आप इस चटनी को स्टोर भी कर सकते हैं बना के, कम से कम पंद्रह दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाली है। तो जब भी त्यौहार हो या गेस्ट आने वाले हों, ये सब तैयारी आप पहले से करके रखें। हरी चटनी, मीठी चटनी, Imli की, वो भी मैंने वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से देख के बना सकते हैं, उसको भी स्टोर करके रखें। तो सूजी दस मिनट बाद मैंने खोली है और इसमें डाला है एक टीस्पून नमक और आधा टीस्पून सोडा, बेकिंग सोडा डाला है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स कर दूंगी ताकि सोडा अपना काम करे और ये फूली फूली हमारे दही बड़े तैयार हों। तो इसका बैटर हमें देखिए इस तरीके से रखना है, फ्लोइंग वाला, बहुत गीला भी नहीं हो, बहुत सूखा भी नहीं हो। इसमें मैंने डाला है वन टीस्पून ज़ीरा, आप चाहें तो अदरक और हरी मिर्च भी बारीक काट के डाल सकते हैं, वो भी काफ़ी लोगों को पसंद है। अब आपको स्टीम करने के लिए या तो आपके पास ऐसा इडली स्टैंड है, आप उसमें तेल लगा के स्टीम कर लें, या फिर ऐसी कटोरी में आप ऑयल रख के इस पर भी स्टीम कर सकते हैं। मगर आज मैं अपनी ये चीनी की जो छोटी छोटी कटोरियाँ हैं इसको यूज़ करूँगी। इसको मैं ऑयल लगाऊंगी ताकि हमारा जो वड़े हैं वो चिपके नहीं। और इसमें मैं डाल दूँगी बैटर। तो सबसे पहले मैं कटोरियों को तैयार कर लेती हूँ ऑयल लगा के, और अब मैं इसमें डालूँगी बैटर। बैटर जो है आप आधा ही डालें तो क्योंकि ये फूलता है और फूल के बड़े साइज़ के हो जाते हैं, लेकिन मुझे थोड़े बड़े साइज़ के पसंद है, इसलिए मैं इसमें ज़्यादा बैटर डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से जो शेप देना चाहें, छोटी बड़ी हिसाब से बैटर डालें। आ, तो देखिए ये तैयार हो गई। कढ़ाई मैंने चढ़ाई है, पानी बॉयल हो गया है, उस पर एक स्टैंड रख के जाली रख दी है और अब मैं इस पर रख दूँगी हमारे बड़ों की स्टीम करने के लिए। बहुत ही शानदार सॉफ्ट तैयार होते हैं ये। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने लिए, किशमिश और काजू बारीक काट लिया है, इसको भी हम इसमें डाल देंगे, स्टफिंग कर देंगे। काफ़ी लोगों को पसंद होती है, तो आप अपनी मर्ज़ी है आपकी, आप इसको भरना चाहें तो आप ऐसे डाल सकते हैं। काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इसमें, जब अंदर से हम लोग खाते हैं दही बड़े तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, तो आप इसको डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और इसको हम मिक्स कर देंगे, अंदर कर देंगे और इसको ढक देंगे। कम से कम 20 मिनट के लिए हमें इसे पकाना है, स्टीम करना है। तो चलिए अब दूसरे तरीके से जो मैं फ्राई करके बनाऊंगी, उसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है और चम्मच को गीला करके मैं बैटर लेके डाल रही हूँ। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो बिल्कुल भी ना घबराएं कि तेल उछलेगा, कुछ लोग डरते हैं, तो आप चम्मच गीला करें पानी में और फिर बैटर लेके इसमें डाल दें। तो देखिए मीडियम फ्लेम पे मैंने दोनों तरफ से इसको अच्छे से फ्राई कर लिया, गोल्डन कलर के फ्राई हो गए हैं। देखिए बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही टेस्टी। आप इसको इतना ही बस फ्राई करें, बहुत ज़्यादा हम इसे ब्राउन नहीं करेंगे। और अपने स्टीम वाले भी देख लेते हैं कि पक गए हैं कि नहीं। चाकू डाल के देखें, अगर आपका चाकू ऐसे मेरा भी थोड़ा गीला है तो मैं इसे पाँच मिनट और पकाऊंगी और फिर ठंडा करके इसे निकालूंगी। तो पाँच मिनट इसे और पकाएंगे। तब तक जो तले हुए बड़े हैं इसको आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। इस तरीके से आप डिब्बे में रख लें और फ्रीज़र में रख लें, कम से कम दस से पंद्रह दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाले हैं। साथ ही हम दही तैयार करेंगे। मैंने दही को छन्नी में छान लिया था ताकि उसमें लम्स ना रहे। इसमें डाला आधा चम्मच नमक और मैंने एक वन टेबल स्पून डाली है चीनी पाउडर। हल्का सा मीठा दही अच्छा लगता है दही बड़ों में, तो उसको मिक्स कर लिया है। साथ ही हम जो तले हुए वड़े हैं उनको पानी में डालेंगे। उसके लिए मैंने नॉर्मल पानी लिया है, उसमें नमक और हींग डाली है थोड़ी सी। इसको मिक्स करके मैं वड़े इसमें भिगोऊंगी। कम से कम 10 से 15 मिनट हमें इसे भिगोना है वड़ों को, और फिर एकदम फूल जाएंगे। देखिए इस तरीके से हल्का सा हाथ से दबाएं, बहुत ज़्यादा नहीं, नहीं तो ये टूट भी सकते हैं। हल्का सा दबा के और हम इसको असेंबल करेंगे। तो आप इसको फ्रीज़र में रख दें और जब आपको खाने का दिल करे, और फ्रीज़र से निकालने वाले वड़ों को हम थोड़ा गर्म पानी में डालते हैं। गर्म पानी में नमक हींग डालिए और फिर इसको 10 मिनट के लिए भिगो दिए, बिल्कुल नॉर्मल फूल जाएंगे। तो जो दही हमने तैयार किया था वो हम इसमें डाल देते हैं। गाढ़ा दही होना चाहिए, पतला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और जो चटनी बनाई थी हरी, वो हम इसमें डाल देंगे। इसी के साथ ही मैं इसमें मीठी चटनी भी डालूंगी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। मैंने इसका वीडियो अपलोड किया हुआ है, बहुत ही मज़े की बनती है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं इसको कैसे बनाना है। साथ ही हम चाट का मसाला बनाएंगे, जिसमें मैंने लिया है वन टीस्पून भुना ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून काला नमक, वन टीस्पून लाल मिर्च और वन टीस्पून चाट मसाला।
इसको हम ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे, इसको ज़रूर डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही बारीक सेव जो आते हैं आप वो भी इसमें डाल सकते हैं, और अगर आप अनार डाल सकते हैं सजाने के लिए, बहुत ही अच्छी लगती है। तो हमारी चाट तली हुई बड़ों की तैयार हो गई। अब हम स्टीम वाली चाट को निकाल लेते हैं। इसको मैंने ठंडा करके निकाल लिया है, बहुत आसानी से निकल गया ये। सबसे पहले हम इसे पंद्रह मिनट के लिए दही में डिप करेंगे, इसको पानी में नहीं डिप करेंगे क्योंकि सॉफ्ट होती है ये। और फिर पंद्रह मिनट बाद हम इसे असेंबल करेंगे। इसको दही से निकाल लिया है मैंने प्लेट में, और अब इसमें गाढ़ा दही चीनी वाला डाला है। अब इसमें चटनी डाल रही हूँ मैं हरी, और अब लाल चटनी, ये सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं जितना आपको पसंद है खाना। इसके ऊपर हम अपना बनाया हुआ चाट का मसाला स्प्रिंकल कर देंगे, और इसमें आप सेव, अनार कुछ भी आप सजा सकते हैं, आपके ऊपर है, आपके हिसाब से आप जो भी डालना चाहें। तो देखिए कितनी शानदार चाट बनके झटपट तैयार हो गई। ना हमने दाल भिगोई, ना पीसी, ना इसको फेंटा, बहुत आसानी से दो तरीके से मैंने दिखाया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और आपके दही बड़े कैसे बने मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं ये और झटपट तैयार हो जाते हैं, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। अब आगे मैं रमज़ान के भी बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आने वाली हूँ, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस होली आप इन दही बड़ों को ज़रूर बनाएं, मुझे पता है आपके मेहमानों को ज़रूर पसंद आने वाले हैं। और अगर हेल्थ कॉन्शियस हैं तो स्टीम वाले खाएं, बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि सूजी के हैं। मैं आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ मिलूंगी।